शुरू करने से पहले हम आपको बता दें, हिमाचल के सभी एग्जाम के लिए CrashCourse स्टार्ट है। आप देख सकते हैं कौन कौन से यहाँ पे CrashCourse स्टार्ट किए जा चुके हैं। CrashCourse से आपको क्या फायदा होगा, रोज रात नौ बजे प्रत्येक चैप्टर से आपका ऑनलाइन टेस्ट होता है। हम हर चैप्टर आपका क्लियर करवाते हैं, उसके बाद आपका टेस्ट लिया जाता है। ओल्ड क्वेश्चन पेपर भी टेस्ट सीरीज आपको मिलती है। रिटर्न नोट्स हमारी अनुभवी टीम के आपको मिलते हैं। पीडीएफ MCQ प्रत्येक टॉपिक से आपको मिलते हैं। हफ्ते में जो हमने पढ़ा होता है उसके बाद आपका वीकली टेस्ट लिया जाता है। क्यूज टेस्ट आपके होते हैं रात सात बजे। मंथली टेस्ट आपका लिया जाता है। करंट अफेयर टेस्ट आपका लिया जाता है। एग्जाम हॉल में जाने से पहले पढ़ो भी और हर टॉपिक से टेस्ट भी लगाओ, फिर देखिए कट ऑफ तक आपका नाम कैसे नहीं आता है। इतने फायदे केवल आप तीन सौ रुपये की वन टाइम पेमेंट करके हासिल कर सकते हैं, वो भी छः महीनों के लिए। छः महीनों में आप हिमाचल का कोई भी एग्जाम क्रैक करने वाला बन जाओगे। दिए गए नंबर पर कॉन्टैक्ट करिए और हमसे पूछिए ज्वाइन कैसे करना है। शेयर करिए अपनी हर एक क्वेरी। अलाइड एचएस की सीरीज का ये पार्ट सिक्स है। आज हम एचपी मॉडर्न हिस्ट्री के क्वेश्चन रीड करेंगे। सभी पार्ट्स इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेंगे आपके एग्जाम के लिए। बाकी के पार्ट्स भी जरूर अटेंड कर लीजिए। प्लेलिस्ट में अलाइड एचएस के नाम का फोल्डर बना हुआ है, फोकस करें भी लेक्चर के ऊपर। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है वियान और आप देख रहे हैं hp GK hub YouTube चैनल। चलिए शुरू करते हैं। तो यहाँ पे पहला क्वेश्चन है, किस रियासत की समृद्धि और खुशहाली के लिए गुरु गोविंद सिंह ने अठारह दिनों तक अखंड कीर्तन किया था? दोस्तों गुरु गोविंद सिंह ने मंडी के राजा सिद्ध सेन के टाइम पे मंडी की यात्रा की थी, तो इसका सही आंसर होगा मंडी। आगे बात करेंगे, सिख मिसलों का पहला सिख सरदार कौन था जिसने पहाड़ी रियासतों पर अधिकार किया था? दोस्तों का, कांगड़ा की पहाड़ियों पर आक्रमण करने वाला पहला सिख सरदार कौन था? जस्सा सिंह रामगढ़िया। आप इसे मॉक टेस्ट के रूप में लगाइए, खुद को चेक करिए आपके कितने सही हो रहे हैं कितने गलत हो रहे हैं। नागरकोट किले पर शासन स्थापित करने वाला पहला शासक कौन था? तो दोस्तों यहाँ पे बात की गई है नागरकोट किले की, ठीक है। तो आपको मैं थोड़ा सा यहाँ पे क्लियर करवा देता हूँ। सत्रह सौ तिरासी ईस्वी में मुगलों के आत्मसमर्पण के बाद जयसिंह ने नागरकोट के किले पर कब्जा कर लिया था। लेकिन जो आपके लिए इंपॉर्टेंट पॉइंट्स निकल के आता है, अठारह सौ पचासी और छियासी के बीच में जयसिंह ने संसार चंद को कांगड़ा किला लौटा दिया था। तो इसका सही आंसर होगा जयसिंह, ठीक है। आगे बात करेंगे, अमर सिंह थापा ने कौन सी पहाड़ी रियासत पर शासन स्थापित किया था? ये इंपॉर्टेंट है दोस्तों। गोरखा सेनापति कौन था? अमर सिंह थापा। और इसने क्या किया था दोस्तों? जो गोरखा सेनापति अमर सिंह थापा ने अठारह सौ चार ईस्वी तक कुमायूं, गढ़वाल और सिरमौर और शिमला की थर्टी हिल्स, ये इंपॉर्टेंट है, थर्टी हिल्स रियासतों पर कब्जा किया था। तो दोस्तों इसका बिल्कुल सही आंसर होगा सभी, ठीक है। ऐसे क्वेश्चन आपके एग्जाम में बनते हैं, अच्छे से फोकस करिए। अभी अठारह सौ पाँच ईस्वी में अमर सिंह थापा ने संसार चंद को किस स्थान पर हरा, हराया था? तो दोस्तों अमर सिंह थापा ने महल मैरियों के हमीरपुर में संसार चंद को पराजित किया था। तो इसका सही आंसर होगा महल मैरियों। आगे बात करेंगे, महल मैरियों नामक ऐतिहासिक स्थल जहां रा, राजा संसार चंद एवं गोरखों के बीच युद्ध हुआ वो कहाँ पे था? तो अभी हमने रीड किया दोस्तों, वो था हमीरपुर का महल मैरियों। आगे बात करेंगे, 1805 ईस्वी में हमीरपुर के पास कांगड़ा के संसार चंद को किस गोरखा राजा ने हराया था? तो दोस्तों अभी हमने रीड किया कि अमर सिंह थापा जो कौन सा सेनापति था, गोरखों का सेनापति था। तो इसका बिल्कुल सही आंसर होगा अमर सिंह थापा। ठीक है, आगे बात करेंगे। 19वीं सदी के प्रारंभ में अनेक पहाड़ी रियासतों पर आक्रमण करने वाली गोरखा सेना का नेतृत्व किसने किया था? तो दोस्तों यहाँ से ऐसे क्वेश्चन आपके एग्जाम में बनते हैं। क्वेश्चंस एक ही है, क्वेश्चंस की हिस्ट्री एक ही है, लेकिन थोड़ा सा आपको हर वक्त मॉडिफाइड क्वेश्चंस देखने को मिलता है। तो इसका सही आंसर होगा अमर सिंह थापा। आगे बात करेंगे, 1809 ईस्वी में ज्वालामुखी संधि किन किन के बीच में हुई थी? दोस्तों अमर सिंह थापा ने चार वर्षों तक कांगड़ा के किले के ऊपर कब्जा करके रखा हुआ था। अब दोस्तों राजा संसार चंद ने क्या किया, रंजीत सिंह की हेल्प ली, ठीक है, कि मुझे मुक्त करो, यानी कि अमर सिंह थापा को यहाँ से भगाओ, ठीक है। तो हुआ क्या दोस्तों, 1809 ईस्वी में ज्वालामुखी संधि हुई, ठीक है, और बदले में संसार चंद ने रंजीत सिंह को छियासठ गांव और कांगड़ा किला भी हेल्प करने के तौर पे दिया। क्यों दिया था? क्योंकि रंजीत सिंह ने क्या किया था, संसार चंद की हेल्प की थी। अमर सिंह थापा जिसने चार वर्षों तक कांगड़ा किले के ऊपर कब्जा करके रखा हुआ था, उससे उसको मुक्ति दिलवाई थी। तो किस किस के बीच में हुई थी? राजा संसार चंद और रंजीत सिंह। आगे बात करेंगे, राजा संसार चंद ने कांगड़ा किला और छियासठ गांव को महाराजा रंजीत सिंह को क्यों सौंप दिया था? तो वेरी सिंपल है दोस्तों, गोरखाओं को हराने के समय पर सहायता करने के बदले में। ये अभी हमने रीड किया। आगे चलेंगे, कांगड़ा से गोरखाओं को निष्कासित करने के लिए राजा संसार चंद को बाहरी सहायता लेनी पड़ी थी। तो किसकी लेनी पड़ी थी दोस्तों? रंजीत सिंह की लेनी पड़ी थी। इसका सही आंसर होगा रंजीत सिंह। ठीक है, ऐसे क्वेश्चंस आपके एग्जाम में बनते हैं। आगे बात करेंगे, आगे देखते हैं, दतारपुर रियासत किस वर्ष महाराजा रंजीत सिंह के अधीन आ गई थी, यानी कि उनके कब्जे में आ चुकी थी। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है दोस्तों। महाराजा रंजीत सिंह की अगर हम यहाँ पे बात करें तो 1813 ईस्वी में गुलेर रियासत को अपने अधीन लिया, उसके बाद नूरपुर जसवा को अपने अधिकार में लिया, फिर उसके बाद 1818 में दतारपुर और 1825 में कुटलेहर। दोस्तों अगर हम सिंपल वे में यहाँ पे कहें तो 1816 से 1825 तक रंजीत सिंह ने अपना शासन चंबा, नूरपुर, कोटला, शाहपुर, जसवां, सिब्बा, गुलेर, मंडी, सुकेत, कुल्लू, दतारपुर तक अपना एक्सपेंड कर लिया था। तो दोस्तों आपको ये छोटे छोटे पॉइंट्स होते हैं जो आपके एग्जाम में बनते हैं। ठीक है, आगे बात करेंगे, गोरखाओं को पराजित करने के बाद महाराजा रंजीत सिंह के नियुक्त किए गए कांगड़ा हिल के प्रथम नाजिम या सूबेदार कौन थे? महाराजा रंजीत सिंह ने पहाड़ी रियासतों का नाजिम देसा सिंह मजीठिया को नियुक्त किया था। तो इसका सही आंसर होगा देसा सिंह मजीठिया। आगे चलेंगे, सुरचकिया मिसल के सरदार द्वारा पहाड़ी रियासत राज्य को जीता गया। दोस्तों क्वेश्चंस वही है, लेकिन थोड़ा सा यहाँ पे मॉडिफाइड किया गया है, क्योंकि रंजीत सिंह को ही, महाराजा रंजीत सिंह को ही सुरचकिया मिसल के सरदार कहा जाता था। तो इसका सही आंसर होगा रंजीत सिंह। आगे चलेंगे। अंग्रेजों ने गोरखाओं के विरुद्ध युद्ध की घोषणा कब की? तो ये इंपॉर्टेंट है। जितने भी दोस्तों ये अंग्रेज सिख युद्ध हुआ, गोरखा युद्ध हुआ, अंग्रेज नेपाल युद्ध को भी इसके नाम से जाना जाता है, ब्रिटिश नेपाल युद्ध के भी इसको नाम से जाना जाता है, ब्रिटिश गोरखा युद्ध इसको नाम से जाना जाता है। तो मतलब क्वेश्चन जो वो हर वक्त मॉडिफाइड करके आपको डाला जाता है, लेकिन ठीक है। तो अगर हम यहाँ पे बात करें हुआ क्या था, इसकी स्टोरी क्या थी दोस्तों कि गोरखाओं ने क्या किया था, तिब्बत जाने वाले लगभग सभी दर्रों एवं मार्गों पर क्या किया था, अपना कब्जा कर लिया था, ठीक है। इसलिए गोरखा ब्रिटिश युद्ध श्योर था कि होगा, लेकिन अंग्रेजों ने क्या किया, 1 नवंबर 1814 को क्या किया, गोरखाओं के विरुद्ध युद्ध की घोषणा कर दी। इंपॉर्टेंट पॉइंट्स यहाँ से ये निकल के आएगा कि इस युद्ध का नेतृत्व किसने किया था, तो ये आपको याद रखना है, मेजर जनरल डेविड ऑक्टरलोनी, ठीक है। साथ साथ में नोट डाउन कर लीजिए, डेविड ऑक्टरलोनी, ठीक है, ऑक्टरलोनी, ठीक है, आप नोट डाउन कर लेना दोस्तों, ठीक है, ऑक्टरलोनी। और दूसरा कौन था, मेजर रोलो गिलेस्पी, ठीक है, कौन था दोस्तों दूसरा, गिलेस्पी, ठीक है। ये इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं, इन दोनों ने युद्ध का नेतृत्व किया था। आगे चलेंगे, आगे देखते हैं। और दोस्तों इसका सही आंसर होगा 1 नवंबर 1814, ठीक है। आगे चलेंगे, 1815, 1815 ईस्वी की सुगौली की संधि पर किन दो पक्षों ने हस्ताक्षर किए थे? दोस्तों यहां से क्वेश्चन ये बन के आएगा कि सुगौली की संधि हुई कब थी, ठीक है। तो कब हुई थी ये, 28 नवंबर 1815 को हुई थी। किस किस के बीच में हुई थी? अमर सिंह थापा और ऑक्टरलोनी के बीच में हुई थी। लेकिन दोस्तों यहाँ पे तो कहीं पे भी अमर सिंह थापा और ऑक्टरलोनी का जिक्र नहीं है, तो यहाँ से ऐसे क्वेश्चंस मिलते हैं। लेकिन अंग्रेज़ों की तरफ से कौन था, ऑक्टरलोनी, और गोरखाओं की तरफ से कौन था, अमर सिंह थापा। तो इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों गोरखाओं व अंग्रेज, ठीक है। आपको दोनों के नाम भी याद रखने हैं। हो सकता है कि आपको ऑप्शन में ऐसे पूछ लीजिए जाए कि किन दो व्यक्तियों के बीच में हुई थी, किस किस के बीच में हुई थी, तो अमर सिंह थापा और ऑक्टरलोनी के बीच में हुई थी, ठीक है। और गोरखा और अंग्रेज करके भी आपसे पूछा जा सकता है। आगे बात करेंगे, 1815, 1815 में हस्ताक्षरित सुगौली की संधि का परिणाम क्या हुआ। अब दोस्तों सुगौली की संधि हो गई, ठीक है, हो गई, लेकिन उसका रिजल्ट क्या आया, ठीक है, ये इंपॉर्टेंट है। उसके बाद क्या हुआ दोस्तों, 28 नवंबर 1815 में, ये हमने रीड किया अभी, ठीक है, 28 नवंबर 1815 में हमने रीड किया अभी कि अमर सिंह थापा एवं ऑक्टरलोनी के बीच में सुगौली की संधि हो जाने के बाद अंग्रेजों का एक प्रभावशाली शक्ति के रूप में उदय हुआ, मतलब एक स्ट्रॉन्ग पावर के रूप में उदय हुआ था, ठीक है। तो इसका सही आंसर होगा प्रभावशाली शक्ति के रूप में अंग्रेजों का उदय होना, ठीक है। अब दोस्तों ऐसा क्या कारण था कि इनका इतना बड़ा स्ट्रॉन्ग पावर के रूप में उदय हुआ, ठीक है। तो मैं आपको थोड़ा सा यहाँ पे क्लियर करवा देता हूँ कि संधि के अनुसार हुआ क्या था कि अमर सिंह थापा का पुत्र, क्या नाम था दोस्तों उसका, रणजोर, ठीक है, रणजोर सिंह थापा, जो जातक दुर्ग की रक्षा कर रहा था दोस्तों उस टाइम पे, जब उसकी सुरक्षित घर वापसी हुई तो हुआ क्या कि गोरखों को अपनी जो प्राइवेट प्रॉपर्टी थी, ठीक है, के साथ वापस नेपाल जाने का सेफ मार्ग प्रदान किया, ठीक है। अगर आपको थोड़ा सा यहाँ पे कंसेप्ट क्लियर हो रहा है कि मैं कहना क्या चाहता हूँ दोस्तों, तो यहाँ पे अभी फोकस करिए। जो रियासतें गोरखाओं के अधीन थी उन्हें पुराने शासकों को सौंप दिए जाए, ये कहना था अंग्रेज़ों का। अंग्रेज़ों ने क्या किया दोस्तों, मैं आपको सिंपल वे में समझा समझा देता हूँ यहाँ पे कि हुआ क्या। अंग्रेज़ों ने क्या किया कि जो गोरखाए थे दोस्तों, जो गोरखा थे, उनको वापस नेपाल जाने को कहा और कहा कि आपने जो आपने जो रियासतें अपने कब्जे में ले रखी हैं उन्हें वापस शासकों को, जो पुराने शासक थे, ठीक है, जो यहीं के शासक थे, उनको वापस करके दे दिए जाए और आप नेपाल चले जाएं, ठीक है। ये अंग्रेजों ने कहा और अंग्रेज़ों ने यहाँ के शासकों को ये भरोसा दिलवाया कि हम आपकी पूरी हेल्प करेंगे, आपको वो रियासतें दी जाएंगी। लेकिन अंग्रेज़ों ने वो काम पूरा नहीं किया, किया लेकिन थोड़ा सा किया, ठीक है, ये भी हम आगे डिस्कस कर लेंगे, ठीक है। तो दोस्तों इसलिए क्या हुआ कि अंग्रेज़ों का एक शक्तिशाली रूप में, प्रभावशाली रूप में उदय होना ज़रूरी था, क्योंकि उन्होंने बहुत ज़्यादा शासकों की भी मदद की और गोरखाओं से मुक्ति दिलवा के उनको नेपाल का एक मार्ग भी बताया, ठीक है, कि आप वापस जाओ, ठीक है। तो आगे चलेंगे। अंग्रेज नेपाल युद्ध के पश्चात राणा पूरन चंद को कौन सी रियासत सौंपी गई थी, ठीक है। अब यहाँ पे हमने बात कर ली दोस्तों कि अब हमने यहाँ पे बात कर ली कि हुआ क्या था कि अंग्रेज़ों ने क्या किया कि आप जो जो गोरखा थे दोस्तों उनको वापस भेज दिया, ठीक है। तो हुआ क्या था कि अंग्रेज़ों ने कहा कि हम आपको जो आपकी रियासतें हैं वो हम आपको देंगे, लेकिन अंग्रेज़ों ने पहाड़ी राजाओं से किए अपने वादों को पूर्ण रूप से पालन नहीं किया, ठीक है। तो इसका जो सही आंसर होगा दोस्तों, यहाँ पे राणा पूरनचंद की बात की गई है, जुब्बल से ये रियासत इनको सौंपी गई थी। दोस्तों अगर आपको यहाँ पे राणा पूरनचंद ना दिया होता, कोई और नाम दिया होता जैसे महानचंद, ठीक है, ये इंपॉर्टेंट नाम है, याद कर लीजिए। महानचंद, जगत सिंह, रामशरण सिंह, पूरनचंद, मोहिंद्र सिंह और फतेह प्रकाश को उनकी गद्दियां वापस की गई थी, ठीक है। लेकिन दोस्तों अंग्रेजों ने इस क्षेत्र के कुछ महत्वपूर्ण स्थानों पर ही अपना अधिकार बनाए रखा था, ठीक है।
ये इंपॉर्टेंट पॉइंट्स रहते हैं आपके एग्जाम के लिए। नेक्स्ट लेक्चर में हम कंप्लीट करेंगे जन आंदोलन से प्रश्न और साथ साथ में इंपॉर्टेंट संधियां और युद्ध के बारे में भी पढ़ेंगे। दोस्तों ये ऐसे क्वेश्चंस हैं, ये ऐसे पॉइंट्स हैं जो आपके एग्जाम में बनने वाले हैं, ठीक है। अगर आपको लेक्चर थोड़ा सा और डिफाइन चाहिए दोस्तों, अगर आप चाहते हैं कि लेक्चर को थोड़ा सा ग्राफिकली अच्छा सा समझाया जाए तो कमेंट करके आप मुझे बता दीजिए, ताकि हमारी टीम ग्राफिकली लेक्चर भी आपको समझाने की यहाँ पे कोशिश की जाए, ताकि आपके माइंड में एक क्लियर पिक्चर बन सके। तो ज़रूर कमेंट करके बता देना दोस्तों। लेक्चर को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए, सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लीजिए, क्योंकि ऐसी सीरीज़ सिर्फ HP GK hub पर ही आपको मिलने वाली है, जहाँ पे आपको मिलती है बिल्कुल सही नॉलेज और वो भी एक अच्छे एक्सप्लेन के तौर पे। तो इसी के साथ धन्यवाद। शुरू करने से पहले हम आपको बता दें हिमाचल के सभी एग्जाम के लिए CrashCourse स्टार्ट है। आप देख सकते हैं कौन कौन से यहाँ पे CrashCourse स्टार्ट किए जा चुके हैं। CrashCourse से आपको क्या फायदा होगा, रोज रात नौ बजे प्रत्येक चैप्टर से आपका ऑनलाइन टेस्ट होता है। हम हर चैप्टर आपका क्लियर करवाते हैं, उसके बाद आपका टेस्ट लिया जाता है। ओल्ड क्वेश्चन पेपर भी टेस्ट सीरीज आपको मिलती है। रिटर्न नोट्स हमारी अनुभवी टीम के आपको मिलते हैं। पीडीएफ MCQ प्रत्येक टॉपिक से आपको मिलते हैं। हफ्ते में जो हमने पढ़ा होता है उसके बाद आपका वीकली टेस्ट लिया जाता है। क्यूज टेस्ट आपके होते हैं रात सात बजे। मंथली टेस्ट आपका लिया जाता है। करंट अफेयर टेस्ट आपका लिया जाता है। एग्जाम हॉल में जाने से पहले पढ़ो भी और हर टॉपिक से टेस्ट भी लगाओ, फिर देखिए कट ऑफ तक आपका नाम कैसे नहीं आता है। इतने फायदे केवल आप तीन सौ रुपये की वन टाइम पेमेंट करके हासिल कर सकते हैं, वो भी छः महीनों के लिए। छः महीनों में आप हिमाचल का कोई भी एग्जाम क्रैक करने वाला बन जाओगे। दिए गए नंबर पर कॉन्टैक्ट करिए और हमसे पूछिए ज्वाइन कैसे करना है। शेयर करिए अपनी हर एक क्वेरी।